यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ हिमाचल में जल्द ही 2367 शिक्षकों की भरती की जाएगी सरकार ने इन पदों को भरने के लिए राजय करमचारी चायन आयोग और लोग सिवा आयोग को आदेश जारी कर दिये हैं वीरवार को हाई कोट पे सौपे गए सरकार के शपत पत्र में शिक्षा सचिव ने ये जानकारी दिये हैं कोट मीत्र ने अदालत को बताया कि परदेश भर में कुल 14,354 पद खाली पड़े हैं राजय सरकार द्वारा लिया गए इन ने शिक्षा का अधिकार अधिनियम के प्राबधानों के अनुरूप नहीं है यदि राजय सरकार सही माईने में शिक्षा का अधिकार अधिनियम के प्राबधानों को लागू करना चाहती है तो उस थिदी में कमपदों को भढ़ने के बारे में कदम उठा कर अधालत के समक्ष स्पष्टी करना देते राजय सरकार के माधुकता ने अधालत को आश्वस्त किया है कि वो व्यक्तिकत रूप से इस मामले पर समधिद मंतरी से बादचीत करेंगे और शिक्षा के अधिकार अधिनियम के प्राबधानों को भढ़ने के बारे में जरूरी कदम उठाए जाएंगे कारेवाहक मुख्य न्याधिश संजी करोल और न्याधिश संदी प्रिशर्मा की खनपीट ने प्रधान सचिव शिक्षा को यादिश दिये कि वो अपना नीजी शपत पत्र उदाय कर ताजा स्ट्विटिस रिपोर्ट दायर करे पिछले सुनवाई की दौरान शिक्षा सचिव ने शपत पत्र के मार्धम से अदालक को बताया था कि हिमाच्य परदेश में शिक्षकों के लगभग 10,000 पत खाली है और प्रात्मिक स्कूलों में अध्यापकों के 25,293 सविकृत पतों में से 1774 पत खाली चर रहे हैं अपर प्राइमरी में अध्यापकों के 16,185 सविकृत पतों में से 2,493 में पत खाली है का कि झाले है तो झाले वेग कि झाले है।